अच्छुन्स मेराम सूरिय हुर आप देख रहा है वोलिवूड क्रेजी इस एक वीडियो में डाया था थोड़ी देर पहले वो भी दबंग थी को लेकर था और दुबई के मेरे दोस्त में वो रिव्यू भेजा था वो उनका पॉइंट ऑफ यू था वो मैंने प्लॉइड कि यहां पर एक ज़रूर है कि फैंस को वीडियो बहुत पसंद नहीं आया था यानि कि आप लोगों को वीडियो बहुत पसंद नहीं आया तो यहां पर मैं मानता हूं मेरी गल्ती होगए कि फिल्म अभी तक इंडिया में रिलीज नहीं हुई है तो वह एक उपीनियन है जहां पर मेरी गल्ती है मैं मानता हूँ इसलिए मैं वीडियो डिलीट करना ही जाता बहता समझागी कि अभी तब लोगों देखी नहीं है और फिल्म कल इंजाए में रिलीट करने है यह वीडियो अगर मैं कल रिलीट होने के बाट जाल तो शाइद लोगों को एक क्लियर्टी रहती तो शाइद सही है फिल्म नहीं है फिल्म सही तो एक समझ में आज आता लेकिन अभी के फिल्म रिलीज नहीं हुई है तो यह ज़रूर एक बड़ा रिजन है मेरे वीडियो डिलीट करने का तो कैसा है ना देखो मेरी जो इमेज है वो आप लोगों से है और पबलिक से है और आप लोगों के अगर फिल्म पसंद नहीं है तो उस वीडियो का आई मिन आप लोगों के मतलब मेरा वीडियो पसंद नहीं आया तो मतलब नहीं है उस वीडियो को डाल के क्याने का मतलब यह है कि आप खुश नहीं तो मतलब नहीं मुझे वैसे भी फिल्म का जो भी उपीन वीडियो डिलीट नहीं किया है, वीडियो प्राइवेट प्रैटों मैं शायद उसको वापसे भी डाल सकता हूँ, अगर आपको इतना जाननी है मेरी हिम्मत लेकिन मैं वह हिम्मत नहीं लिखाना चाहता हूँ क्योंकि मुझे लगता है कि वीडियो हटाना ही ज़रा सही बात ह जाए फिल्म के रिलीज को लेकर तो मैं भी उतने एक्साइट हूँ जितना आप हो इसलिए मैं खुद जब फिल्मों को सपोर्ट करता आया हूँ तो मैं कैसे एक फिल्म के बारे में बुरा कह सकता हूँ, या फिर उस तरा गर वीडियो डाल सका है कि इस फिल्म रिलीज है तो किसी का बुरा भला कुछ नहीं है मरला अपने पनी राय सबकी है, मैं जो डाय है मैं आपको जो बताऊंगा, इस वीडियो को लेकर जो बताईगा और जिनको अभी मैं चानल अनसब्सकाइब करना है तो कर सकते हैं, मैं हमेशा बहुत ज़्यादा इस सोसता नहीं सुक कि यहां पर मेरी गल्ती है, फिर मैं एक्लीज रिलीज होने देते हैं, उसके बात करते हैं, तो इसलिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, अब बाकी आप लोग को कितने excited film के लिए जोर बताईए और आप लोग कोन सा शो देखने बाले जोर बताएगा, और मेरा जो होगा मैं कल झालाव